एक पती सुबह सुबह बीवी पर चिल्ला रहा था बीवी क्या हुआ, क्यों चिल्ला रहे हो? पती मैं तेरे से परेशान हो गया, आज से सारे कम तु करेगी खान न तू बनाएगी, बरतन धोएगी, जूते पॉलिश करेगी बीवी अच्छा ठीक है पर कम से कम पलंग के मिशे से तो बाहर आ जाओ पती सुनती हो कल मैंने यहां से पांसुर रुपे का बंडल रखा था उस पल राल रंग का रबर लगी थी पत्मी रबर हाथ में देते हुए यह लो तुम्हारी को जान निकले जा रही है इतने से रबर के लिए पती एक ही वाक्या में अच्छी और बुरी ख़बर दो पत्मी मैं और पडोसर कल एक सपमाई के जा रहे हैं दिल और दिमाग का भी ताथ बहु जैसा रिष्टा होता है दोनों एक दूसरे की खुशी करें और उसियों से रिष्टे खराब ना करें लड़की वाले आपके बारे में जानकर इनी से लेते हैं दूद से सिर्फ हडिया मजबूत होती हैं जब जब चाए से रिष्टे दोस्ती और महबबत और दारों से तो जन्मों के बंदन बंद जाते हैं चोधराईन ने चोधरी से खा अब तू हुक्का मत पिया कर चोधरी बोला रे बावली करने के पता इसमें तीन देवता निवास करें से नीचे जल देवता बीच में पवन देव और उपर अजमे देवता अब चोधरी हुक्का पिता है और चोधराईन हाट जोट के बैठी जाती है